इसा कुछ नहीं है भक्त नहीं हूं मैं लेकिन उन्होंने बिग बॉस में काफी इंटर्टेन किया और यह हकीकत बात है कि जब से स्वामी जी बिग बॉस से निकले हैं उस दिन से बिग बॉस की टी आर्पी जो हो कम हो गई है अब अब अएटिक आदमें जाहिऊ जी बाते बाबाजी को देखें गई जितनी भी नीउस हैं उनकी देखते हैं बाबा जी की बट एं तो वह कलंक बाबा के नाम पर बट फिर फिर एक इंटर्टेन के लिए उनको देखते तो सलमान भाई अब हम से इसाब किटाब करेंगे ना क्या है उनका और बाबा पूरा जूट पे टिका हुआ है ना जितना भी फर्जी बाबा है वो किया ऐसा क्यों गोला मीडिया में टी आर्पी के लिए गर से तो निकलता है खेर वो कि एक नंबर का जूटा मकार आदमी है बाबा पूरे संतों को उसने बदनाम कर दिया जितनी भी धार्मिक हिंदू का जो भी हुए उसको ठेस पहुंचाया उन्होंने संत को पहुंचाना च चिकन वीकन खा लिया उसके अंदर उन्होंने बहुत सारी चीजे जो नहीं करना चाहिए था उन्हें बाबा के नाम पर बहुत बड़े वो कलंक और ढौंगी फरोड बाबा है उनके उपर साइकल चोरी का भी केस चल रहा है पतानी कितने मुकदमें उन पर दर्जे दिल्ली के अंदर चुनाओं लड़े वो कौन सी उसमें 2013 वेरा में तो सारी चीजे छुपाई उन्होंने अब बोलते हैं सत्यवादी अरीश चंदू जबके उसके अपोजीटे हैं